Hello everyone, welcome back to my channel CookwithRitu. आज हम बनाएंगे sem ka bharta या chokha. इतना हेल्दी होता है कि स्किन की प्रॉब्लम हो या कब्ज हो या फिर खून की कमी हो, हेल्थ से भरपूर ये chokha banana बहुत आसान है। समस्याओं को ख़त्म कर देने वाला bharta है। तो चलिए इस bharta की रेसिपी को बनाते हैं। तो सबसे पहले हम कुकर लेंगे, उसमें सारे sem को डाल देंगे। sem की क्वांटिटी आधा किलो है। और अभी इसमें डालेंगे दो बड़े साइज का आलू और एक गिलास पानी डालेंगे। जैसे ही पानी डालेंगे कुकर का ढक्कन लगा करके दो विसल लगा देंगे। इधर कुकर का ढक्कन लगाकर दो विसल लगाएंगे और साइड में हम एक टमाटर और एक साबुत लहसुन लेंगे और इनको अच्छे से भून करके तैयार कर लेंगे। तो हमारा आलू उधर उबल रहा है, इधर लहसुन और टमाटर भी हम भून रहे हैं। इससे काफ़ी सौंधापन आएगा, इसको उबालना नहीं है, भूनना है। अब इनको एक चॉपर लेंगे, उनमें अच्छे से ग्राइंड कर देंगे। तो ध्यान रहे हमें इसको मिक्सर में नहीं पीसना है, इसको थोड़ा सा दरदरा होना चाहिए, इस तरीके का कंसिस्टेंसी रहना चाहिए। अब sem और आलू उबल चुके हैं, इनको एक साइड में निकाल लेंगे और आलू का छिलका हटा देंगे। अब जितना भी sem में पानी होगा ना, हम धीरे धीरे दबाते हुए हल्का प्रेस करते हुए सारे पानी को निकाल देंगे। धीरे धीरे स्क्वीज करना है, प्रेशर बहुत ज़्यादा नहीं देना है। अब sem का पानी निकल चुका है। तो देखिए यहाँ पे मैंने और भी कुछ सामान लिया हुआ है, जैसे कि एक बारीक कटी हुई प्याज bharta में मिक्स करने के लिए, और कुछ धनिया की पत्ती बारीक कटी हुई, और एक इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस करके। इन सारी सामग्रियों को bharta में अच्छे से मिक्स कर देंगे। इससे स्वाद बहुत अच्छा आएगा। आप चाहें तो प्याज को भी भून करके बारीक काट करके डाल सकते हैं, पर इस तरीके से जो कच्चा फ्लेवर होता है ना, तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। bharta में मिक्स करेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला। इससे स्वाद बहुत अच्छा आएगा। तो आप इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल, लगभग दो बड़े चम्मच, थोड़ा सा क्वांटिटी ज़्यादा रहना चाहिए सरसों के तेल का। इसमें इस bharta में सरसों के तेल का बहुत अहम हिस्सा होता है, इससे स्वाद बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो आप कोई भी bharta बनाए, चाहे आलू बैंगन का, उसमें सरसों का तेल की मात्रा थोड़ा सा ज़्यादा रखें। इससे क्या होता है ना कि स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो देखिए bharta बनकर बिल्कुल तैयार है। तो इसी तरीके से सिंपल तरीके से भी bharta बनाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा और कोई भी मसाला ऐड नहीं करना है। तो फ्रेंड्स अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।